अगर कोई समाज अपने इतिहास से कड़ जाता है, तो वो कटा हुआ समाज कटी हुई पतं की तरह कभी उपर नहीं जाता है, उसका गिरना तैय होता है। हम सभी का सम्मान करने वाले लोग हैं, सबका सम्मान करता हैं। हर कोई इस देश के लिए काम करने वाला दल कोई भी हो हमारा विरोध भी क्यों न किया हो लेकिन जिसने देश के सेवा कि उसका सम्मान होना चाहिए उड़ी सा के पाइका विद्रों के 200 वर्स पूरे होने पर पिछले साल हमने जिसमें सामीर रहे अमर बलिदानियों को याद क कुछ दिन पहले सर्चोटु राम की प्रतिमा के अनावरण के लिए मैं रहतक में था उनके जैसे बहुमू की व्यक्तित्व के बारे में लोगों को अधिक से अधिक पढ़ना चाहिए जिन्होंने क्रिशी, सीचाय, सिच्छा और भुमी सिधार के खेत्र में त्यापक स्तर प के लिए भी काम किया है, ऐसा इसलिए क्योंकि पांच महत्वपुन स्थल बाबा साब, भीमराव, अंबेड करके जीवन की अलग-अलग समय की बात को हमारे सामने परस्तूत होती है, इतना ही नहीं, हमने ये भी ताई किया, कि आज़ादी के जेंग में 1857 से ले करके, हमारे आदिवासी भाईयों ने बहुत बड़ा योगदान दिया है, बगवान बिरसा मुंडा को कौन जानता था, भुला दिया गया था, हमने ताई किया है, हमारे आदिवासी भाईयों बहनों ने देश की आज़ादी के जंग में जो जान की कुर्बान की है, उसके इतिहास को ल लाल किले की प्राचीत से होने वाले जंडा रोहन समारों में सामिल होने का भी मुझे सव भागे मिलेगा अब आप पूछेंगे कि 31 अक्टूबर को लाल किले पर ये जंडा रोहन क्या हो भाई मुझे मालूम है कुछ लोग इसकी भी आलोचना करने वाले वो नजाने मेरे बा तो क्या है 21 अक्टूबर का तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि 21 अक्टूबर 2018 को नेताजी सुपाश पंतर चेंद्र बोर्ज द्वारा गठीत आजाध हिंद फोज ने स्वतंत्र भारत की सरकार की स्थापना के 75 वर्स पूरे होड़के